तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा उत्तिष्ठत जाग्रत समस्तनो करुणाती सहर्ष स्विकार उत्तिष्ठ जाग्रत शब्दो उच्चारताँज स्वामी तेजो मयानन जीनी आखो मां आशू आशू निहालीने अंदर थी उदगार थयो धन्योस्मी धन्योस्मी लेकन अने पठन पद्राय वच्रा जाने प्रकाशन फुल्चाब मतुवन पूर्ति भारतिय संस्कृति नी बेलाक्षन एक्ताओ उदारता अने अन आक्रमक्ता सनातन हिंदु धर्मना बे आधारो भूत दया अने समता वारमवार उच्चारातो एक मंगल मंत्र सर्वता सव सुखी थाओ समता सव समाचरो सर्वत्र दिव्यता अव्याबो सर्वत्र शान्ति विस्थरो कायम सूख आचरण मा समता चोतरफ दिव्यता अने सर्वत्र शान्ति आवी परम अभिलाशा ए भारतिय संस्कुती नी गंगा छे बरतखंड केम विस्तर तो रहो अने पोताना रुदैमा हिंदु, मुसलीम, पार्सी, आरियो, द्रवीडो सवने केम समावतो गयो तेनो इतियास मानविय संस्कुती नी भव्यता अने व्यापकता दर्शावे छे बारत भव्याती भव्य छे कारण तेमा भळता रहवानो निर्भेळ आनंद छे बधा धर्मोनो स्विकार अने ए धर्मना मूल तत्वनो आधर हाँ एवु बनियू के हिंदु धर्म माथी अनेक धारावो व्यती थै पण वेदनो समन्मय मंत्र सववे प्रचार्यो एकम सद विप्रा बहुधा वदन्ती रुगवेदनो आ समन्मय मंत्र शास्वत सत्य शिखवे छे के सत्य तो एकज छे पंतेने जोवान मारगो अनेक छे जेम सूर्य एकज छे पंते देश-देश मां अलग-अलग स्थळे ने समय देखाई छे औने अलग धबे प्रकाशे छे तेमज सत्यना नामे विवाद नहीं पंदिव्य समवाद आपना जैन धर्म प्रभू माहवीर स्वामिये तो श्रेष्ट सुत्रापियूं सत्याग्रही बनता पहलां सत्यग्राही बनों हाँ सनातन धर्मनों आधारलई ने गणा प्रवाहो स्वतंत्र पन थाया वड़ी कितलाक संप्रदायों पन थाया के जेमने पोताना धर्म गुरुने इश्वर मान्या अने मना व्याप्म संकु चित्तानों एक पंथ रचायों अने संकूल बनवामा व्यापक थतो गयो येमने द्विधाव प्रश्णार्थो विवादो उभाक करया पर मुलबुत सनातन धर्मना पूरसकरता आदी शंकराचारिय स्विकाराया अने तेमने प्रसारकों ने परिव्राजक बना गया आ परिव्राजकों माथी कोई एक संस्थान निर्मान पाम्या अने एमानू एक शिर्षस्त संस्थान एटले श्री चिनमय मिशन कि जे आज थी लगबग सत्योतेर वर्षो पहला स्थापायू स्वामी श्री स्रिवानंजीना स्थिश्य स्वामी श्री तपोवन महराजना स्थिश्य स्वामी श्री चिनमयानंजी चिनमय मिशनना आधार स्थम्भ बन्या तेवनी महा समाधी पची चिनमयानंजीना अंतरंग शिश्य स्वामी श्री तेजो मयानंजी ये चिनमय मिशननी धुरा संभाडे शिश्यो जमने वाल्थी गुरुजी कहे चे ते स्वामी तेजो मया नंजी मूलतो फिजिक्स ना ठीचर एकले यमनू रसक्षत्र टीचिंग मुख्य आने प्रीचिंग गौंस मिशननु ध्यई बाउस्पष्ट वेद, वेदान्त, उपनिशदोनु अध्ययन, अध्यापन, प्रकाशन अने प्रसार आडियवली विजी कोई वाद नहीं सुरेक नेसदीश अध्यात्म प्रवा इखले चिन्मै मिशन गुरू श्री तेजो मानंजी सस्मीत अने सरलता थी हिंदी, अंग्रेजी अने मराठी मां शास्त्रों शिखवे अने भजनानंदी सत्संग पन करे हम्राना लोकडाउन दर्म्यान ओनलाइन कठोप निशदनाद सत्संग नो क्लासिकल आरंब थयो स्वामी तेजो मानंजी द्वारा रोज लगबग दस हजार श्रावक को जोड़ाई छे अने बहुज समय बद्ध अने वर्ग शिस्त थी स्वामी श्री कठोप निशदनी कठीन वानी ने सरल अने रसाल बनावी ने पिर्से छे रोज त्रिस मिनीट नी सत्याविश मी कडी मा एक करुणा मैं खटना बनी अने भारती ये संस्कृती नी महान्ताना दर्शन थया स्वामी जीए उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान बोधत ए मंत्र उच्चार्यों आने तेओनी आँख बंद थै तेओना भगमा वस्त्रों ने जाने भावुकता स्पर्शी गई स्वामी जीए गढ़गढा कंठे स्वामी श्री विवेकानन जी ने स्मरन कर्यू अने बेहाट जोडी ने प्रणाम करता बोल्या उत्तिष्ठत जाग्रत आ बेज शब्दों थी कितला बधा युवानों ने बेठा करनार स्वामी श्री विवेकानन जी भारतिय धर्मना हिम शिकर हता We must bow down स्वामी तेजो मानन जी आ मंत्र शिकर ती वक्ते वारम वार अश्रु जांखिती बेंजाया अने पचिती बहु आगल तेवो वात न करी शक्या सनातन धर्मना एक निरक्षीर स्वामी पोताना धर्मना पुर्व धुरंदर स्वामी ने केवी करुणा मई अंजली अरपन करी शके छे ते निहाडी ने मारी अंदर थी कोई बोल्यू दन्योस्मी समस्तनो करुणा थी सहर्ष स्विकार एज भारतिय संस्कृति आवो आपड़े सामी श्री थेजो मान अंजिनी एक करुणा मई पड़ना थोड़ी वार माटे साक्षी बनिये प्रणाम हरी ही ओम प्रणाव प्रणाव कर दो आपड़े वार रिस्ट्टब्ड़ी झाटा झाटाव् प्रणाव प्रणाव प्रणावा प्रणाव वार माते सियां क्षुरस्यधारा निषिता दुरत्यया दुरुगं पधस्तत कवयो वदंति उत्यस्थता अराइस जागृता अवेटा अवेटा Now these two words were most popular by our most revered Swami Vivekanandji and he said arise awake stop not till the goal is reached that is a sentence it is not here in the mantra but arise and awake he said then he says stop not till the goal is reached that's the most famous statement of Swamiji And that one sentence has inspired so many youth so we bow down to him What is there? Literal translation here Uttishthata Arise Jagrata Arise Avika Prapya Varana Prapya means approach The Varana Shrestha Acharya and the great teachers and Nibodhata Nibodhata Gain this knowledge Know the truth of your own self Here Bhagawan Bahashyaka this word particularly you know it melts your heart He says नही उपेक्षितव्यम इती स॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥ great compassion, feeling for us say like a mother, mother who goes on telling in life, shruti mata, directly you are the Yamraj also saying, uttishtata, jagrata, prapya varannibhodata, kshurasya dhara nishita duradya, durgam patastat kavayo vadandi, we use the word kavi in the meaning of a poet, kavayami rishayaha, the great sages, atmadjnaninaha, krantadarshinaha, sarvadnyakalpaha, these great sages, realized masters, vadandi, they say, of course they say, you who wake up, arise awake, remember durgam pataha tat kavayo danti, this path of knowledge, this path of this meditation, realization, durgam, durgamya dukhena gantum shakram, difficult to walk, how much difficult to walk, kshurasya dhara nishita duradyaya, like kshurasya dhara, like the razor's edge, and that razor's also not blunt, nishita, nishita, sharpened, walking, walking, over the sharpened razor's edge, duratyaya padbhyam, why do I walk, if you go and walk, cannot reach, duratyaya, now somebody may say, the first two shloka lines, you know, they really inspired me, uttishthata, jagrata, praapyavara, nibodhata, but the second two lines has put cold water on my enthusiasm, isn't it? but it has got too much of significance. tu hii saa gaye, tu hii saa gaye, tu hii kinara, dhundta hai, tu kis ka sahara, dhundta hai, tu kis ka sahara, pero miko, ya zwar, dhundra hai, you Oooki sa saa gaye idolana, ato kshurasya dhumbra, झाल झाल